वेलकम है स्टूडेंट्स आपको अपनी ही channel students information में। तो आज के इस वीडियो में हम स्कॉलरशिप के बारे में इंपॉर्टेंट अपडेट डिस्कस करेंगे जो रिसेंटली एनएसपी की तरफ से आई है। किन स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप का अमाउंट आज मिला है, किन स्टूडेंट्स के स्कॉलरशिप एप्लीकेशन का स्टेटस चेंज हुआ है या किन को होने वाला है, सब कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। एंड अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं की है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको education and jobs related genuine update, genuine notification सबसे पहले मिलते रहते हैं। तो चलो अब हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज पीएफएमएस ने बहुत सारे रिन्यूअल स्टूडेंट्स के bank accounts में अमाउंट ट्रांसफ़र कर दिया है। बहुत सारे रिन्यूअल स्टूडेंट्स को अभी तक अमाउंट नहीं मिला था, मगर आज पीएफएमएस ने सेकंड इंस्टॉलमेंट कर दिया है रिन्यूअल स्टूडेंट्स के bank accounts में। तो स्टूडेंट्स आपको एडवाइस दी जाती है, जो ऊपर आपको वेबसाइट शो हो रही है www.studentsinformation.com, इसको आप अपने फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र में सर्च कीजिए, पहला पोस्ट ओपन कीजिए, Nsp scholarship ऐसा ही कुछ टाइटल होगा उसका, और अपना स्टेटस चेक कीजिए पीएफएमएस पे और देख लीजिए आपका अमाउंट आपके bank accounts में ट्रांसफ़र कर दिया गया है या नहीं। तो अब हम बात करते हैं फ्रेश स्टूडेंट्स की। तो आज एनएसपी एंड पीएफएमएस ने कुछ स्टूडेंट्स के एप्लीकेशन का स्टेटस चेंज कर दिया है, फ्रेश स्टूडेंट्स के एप्लीकेशन का स्टेटस चेंज कर दिया है। तो जिन स्टूडेंट्स को एनएसपी पे अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ था या पीएफएमएस पे वेरीफाई नहीं हो रहा था, उन स्टूडेंट्स को एडवाइस दी जाती है जो आपको यहाँ पे वेबसाइट शो हो रही है www.studentsinformation.com, इसको आप अपने फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र में सर्च कीजिए, पहला पोस्ट ओपन कीजिए, Nsp scholarship टाइटल होगा उसका, और वहां पे आप अपना स्टेटस चेक कीजिए और देख लीजिए आपका स्टेटस अभी चेंज हुआ है या नहीं। कुछ स्टूडेंट्स का रिसेंटली चेंज कर दिया गया है स्टेटस, आप भी चेक कीजिए, देख लीजिए आपका स्टेटस चेंज किया गया है या नहीं। अगर नहीं तो आपको अभी भी थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, उसके बाद आपका स्टेटस ज़रूर चेंज कर दिया जाएगा। तो जल्दी से जाइए और अपना स्टेटस चेक कीजिए, जो ऊपर आपको वेबसाइट शो हो रही है इसको आप किसी भी ब्राउज़र में सर्च कीजिए। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट जो स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। तो स्टूडेंट्स अब जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much.